बारह सीधा बारह नमा। उत्पत्ति सत्रह अध्याय, सतारह अध्याय और एक से तीन। उत्पत्ति सत्रह अध्याय एक से तीन।
जब अब्राम निन्यानवे वर्ष का हो गया तब यहोवा ने उसको दर्शन देकर कहा।
परमेश्वर ने उसे दर्शन दिया और तीन वचन।
तब अब्राहम मुँह के बल गिरा।
हाँ, मुँह के बल गिरा। यहां यह नहीं लिखा कि अब्राहम ने दंडवत किया परमेश्वर को। जैसे ही परमेश्वर का दर्शन देखा और क्या हो गया, वो मुँह के बल गिरा। कुछ लोग कहते हैं ये गिरते क्यों हैं, क्यों गिरते हैं, मैं आपको बता रहा हूं। अब्राहम मुँह के बल गिरा। वहां यह नहीं लिखा कि वो दंडवत कर रहा था, वर्शिप कर रहा था, वो मुँह के बल गिरा। हिजकियल एक अध्याय अट्ठाईस वचन, यहेजकेल एक अध्याय अट्ठाईस वचन, यहेजकेल एक अध्याय अट्ठाईस वचन।
जैसे वर्षा के दिन बादल में धनुष दिखाई पड़ता है, वैसे ही चारों ओर का प्रकाश दिखाई देता था। यहोवा के तेज का रूप ऐसा ही था। उसे देखकर मैं मुँह के बल गिरा।
हाँ, तो यहेजकेल क्या हो रहा है, जैसे दर्शन देखा और मुँह के बल गिरा। वर्शिप करने के लिए नहीं लिखा हुआ, मुँह के बल गिर गया एकदम से। और तीन तेईस, यहेजकेल तीन तेईस।
तब मैं उठकर मैदान में गया और वहाँ क्या देखा कि यहोवा का प्रताप जैसा मुझे कबार नदी के तट पर वैसा ही यहाँ भी दिखाई पड़ता है।
यहां भी उसने एक दर्शन देखा परमेश्वर का
और मैं मुँह के बल गिर पड़ा।
फिर वो गिर पड़ा, मुँह के बल गिर पड़ा। हालेलुया। दानियल पढ़िएगा, दानियल आठ अध्याय सत्रह वचन, दानियल आठ अध्याय सत्रह वचन।
तब जहाँ मैं खड़ा था वहाँ एक मेरे निकट आया, वहाँ वे मेरे निकट आया और उसके आते ही मैं घबरा गया और मुँह के बल गिर पड़ा।
और दानियल ने जब दर्शन देखा क्या हो गया, मुँह के बल गिर पड़ा। दानियल दस अध्याय उसका नौ वचन, दानियल दस अध्याय नौ वचन।
तो भी मैंने उस पुरुष के वचनों का शब्द सुना और जब वह मुझे सुनाई पड़ा तब मैं मुँह के बल गिर पड़ा।
हाँ, यहां भी वो दर्शन को पा रहा है और क्या हो रहा है, मुँह के बल गिर गया। यूहन्ना नौ अध्याय, अठारह अध्याय, यूहन्ना अठारह अध्याय छह वचन, यूहन्ना अठारह अध्याय छह वचन।
उसके ये कहते ही मैं हूँ, वे पीछे हटकर भूमि पर गिर पड़े।
हाँ, प्रभु यीशु मसीह को जो पकड़ने के लिए आए थे, तो प्रभु यीशु जी ने पूछा तुम किसको ढूंढते हो? उसने, उन्होंने कहा भी हम तो यीशु नासरी को ढूंढते हैं। प्रभु यीशु जी ने कहा मैं हूं, और एकदम से वो क्या हो गए, पीछे गिरे और नीचे गिर गए। प्रेरितों के काम नौ अध्याय तीन और चार वचन, प्रेरितों के काम नौ अध्याय तीन और चार।
परंतु चलते चलते जब वह दमिश्क के निकट पहुँचा तो एकाएक आकाश से उसके चारों ओर ज्योति चमकी और वह भूमि पर गिर पड़ा और ये शब्द सुना।
हाँ, तो इसने, पौलुस ने दर्शन देखा। जब पौलुस ने दर्शन देखा, दर्शन देखते ही भूमि पर गिर पड़ा हुआ। तो इसलिए बहुत से लोग ऐसे हैं जो दर्शन को देखते हैं, जहाँ एकदम से पवित्र आत्मा उन पर आता उतरता है। देखिए पवित्र आत्मा क्या है? पवित्र आत्मा परमेश्वर है। और जैसे ही पवित्र आत्मा उतरता है उनके ऊपर, तो वो अपने ऊपर क्या है, कंट्रोल नहीं कर पाते। वो वो इतनी सामर्थ्य है, इतना सामर्थ्य उतरता है उनके ऊपर, तो अपने पांव के बल भी खड़े नहीं रह पाते। इसलिए वो क्या क्या होते हैं, गिर जाते हैं। इसलिए वो गिर जाते हैं। और निर्गमन उन्नीस अध्याय अठारह वचन, निर्गमन उन्नीस अध्याय और अठारह वचन, जैसे पवित्र आत्मा आता है, पवित्र आत्मा से वो भर जाते हैं। अगर प्रेरितों के काम दो अध्याय की वीडियो बनी होती तो आज वीडियो जैसी हमारी चर्च की है वैसी ही होती वो। हालेलुया। निर्गमन उन्नीस अध्याय अठारह वचन,
यहोवा जो आग में होकर सीनै पर्वत पर उतरा था,
यहोवा परमेश्वर सीनै पर्वत पर उतरा।
इस कारण समस्त पर्वत धुएँ से भर गया और उसका धुआँ भट्टे का सा उठ रहा था और समस्त पर्वत बहुत कांप रहा था।
क्या हो रहा था? कौन कांप रहा था? सीनै पर्वत। मैं गया हूँ वहाँ, आपने नहीं देखा। इतनी लंबाई और इतनी चौड़ाई है, कोई हिसाब नहीं है। इतना बड़ा सीनै पर्वत है। जब परमेश्वर उस पे उतरे, आपने कभी देखा अपने जीवन में पत्थर को कांपते हुए? हुँ? पत्थर को ऐसे से ऐसे ऐसे करते हुए पत्थर को देखा कभी? नहीं देखा होगा। लेकिन यहाँ लिखा हुआ है, जब परमेश्वर सीनै पर्वत पे उतरा, वो पत्थर क्या कर रहा है? कांप रहा है। और जब पवित्र आत्मा आप पर उतरे, जब परमेश्वर आप पर उतरे, तो मनुष्य क्या है जो कांपे ना? सीनै पर्वत वो भी इतना लंबा और इतना चौड़ा, इतना अन-, उसका माप ही ऐसा है, इतना लंबा चौड़ा है, हिसाब ही नहीं है उसका। Hallelujah, hallelujah. सो इसलिए जैसे पवित्र आत्मा उतरता है, लोग गिरते हैं और फिर उनके आप देखते हैं कैसे आपके पास बैठे हुए आप एकदम से देखने लग जाते हैं, अरे ये पहाड़ था मेरे पास में बैठा हुआ, ये कैसे कांप रहा है, ये ऐसे ऐसे क्या कर रहा है। जो नए होते हैं तो इसलिए हो रहा होता है। एक और होती है बात वहां पर प्रभु यीशु जी ने कही, यूहन्ना सात अध्याय में पढ़िएगा एक बार, यूहन्ना सात अध्याय सैंतीस, अठतीस और उनतालीस वचन, सैंतीस, अठतीस और उनतालीस, यूहन्ना।
पर्व के अंतिम दिन, जो मुख्य दिन है, प्रभु यीशु खड़ा हुआ और पुकार कर कहा, यदि कोई प्यासा हो तो मेरे पास आए और पिए।
कोई प्यासा है तो मेरे पास आए और आकर दाखरस, दाखरस पिए। हम्म, पढ़ो पुत्र उनतालीस तक।
जो मुझ पर विश्वास करेगा, जैसा पवित्र शास्त्र में आया है, उसके हृदय में से जीवन के जल की नदियां बह निकलेंगी।
हाँ, जो मुझ पर विश्वास करेगा, जो मुझसे पिएगा, उसके जीवन से भी, हृदय से भी जीवन जल की नदियां बहने लगेंगी।
उसने ये वचन पवित्र आत्मा के विषय में कहा, जिसे उस पर विश्वास करने वाले पाने पर थे।
हाँ, पवित्र आत्मा के बारे में प्रभु यीशु जी ने कहा था, जो प्रभु यीशु मसीह पे विश्वास करने वाले पवित्र आत्मा पाने वाले थे। हालेलुया। सो प्रभु यीशु जी ने कहा, तुम्हें कोई प्यासा है तो मुझसे पिए, मुझसे पिए। और वो दाखरस कौन से पीने की बात कर रहे थे प्रभु यीशु मसीह? वहां साफ लिखा है कि प्रभु यीशु मसीह, यूहन्ना कहता है कि प्रभु यीशु मसीह पवित्र आत्मा के बारे में ही कह रहे थे, जो पवित्र आत्मा उतरने वाला था। हालेलुया। सो इसलिए जब पवित्र आत्मा उतरता है तो जिसके ऊपर पवित्र आत्मा उतरता है वो आदमी ऐसा बन जाता है जैसे उसने दाखरस पिया हुआ हो, जैसे दाखरस पिया हुआ हो।
जैसे दाखरस पिया हो ऐसा हो जाता है। हाँ, प्रेरितों के काम में लिखा है, जब पहली बार सदा के लिए पवित्र आत्मा उतरा पेंतिकुस्त के दिन, प्रेरितों के काम दो अध्याय तेरह वचन, दो अध्याय तेरह वचन।
परंतु दूसरों ने ठट्ठा करके कहा, वे तो नई मदिरा के नशे में चूर हैं।
हाँ, उन्होंने कहा अरे ये तो कोई पवित्र आत्मा नहीं है, कोई कुछ नहीं है, ये तो क्या कर रखा है इन्होंने, तो तेज मदरा पी रखी है, तेज शराब पी रखी है, जन के तेज तेज जो दाखरस है उसको पी रखा है, ये नशे में है। जब एक बंदा प्रार्थना कर रहा है आराम से, हे हमारे पिता तू जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तो आप लोग कैसे कहेंगे भी इसने तो दारू पी रखी है। जब वो इधर गिर रहा है, उधर गिर रहा है और अपने मुंह से फिर कुछ और बोल रहा है, तभी तो आप कहेंगे भी आज इसने दारू पी रखी है। उन्होंने जब देखा लोगों ने और कहा अरे कुछ ने तो कहा भी ये तो दारू पी रखी है, पहले दिन से लोग कहने लग गए थे, इसलिए परवाह ना करें। पहले दिन लोगों ने ठट्ठा किया था पवित्र आत्मा को, इसलिए प्रभु यीशु जी ने कहा जो यहोवा पिता का अनादर करेगा, जब उसको कुछ कहेगा माफ, प्रभु यीशु जी ने कहा जो मुझे कहेगा माफ, लेकिन अगर पवित्र आत्मा के बारे में कहा तो वो माफी नहीं है, ना धरती पे ना स्वर्ग में मिलेगी। जो पवित्र आत्मा की निंदा करेगा, परमेश्वर की निंदा करे माफ है, प्रभु यीशु मसीह की निंदा करो माफ है, पवित्र आत्मा की निंदा माफ नहीं है। तो इसलिए वो शिवरिंग करने लगते हैं, मतलब हिलने लग जाते हैं, गिरने लग जाते हैं जब पवित्र आत्मा उतरता है। और जैसे उन्होंने ड्रिंक कर रखी हो, दारू पी रखी हो, जैसे नशा कर रखा हो, वैसे वो हो जाते हैं। क्योंकि लिखा है वो लोग देखकर कहने लगे अरे मैं आपसे कहता हूं वो प्रार्थना तो वहां पर रोजाना ही कर रहे थे, कितने दिन, कितने दिन, पचासवें दिन पवित्र आत्मा उतरा, तो प्रार्थना तो वही रोजाना कर रहे थे। फिर पहले तो किसी ने नहीं कहा अरे क्या हो गया, यहां क्या हो गया, यहां क्या हो गया, तब कहा जब पवित्र आत्मा उतरा और वो ऐसे कर रहे थे जैसे उन्होंने नशा कर रखा हो, इधर गिर रहे थे, उधर गिर रहे थे, इधर गिर रहे थे, उधर गिर रहे थे, और मुंह से फिर अन्य भाषा बोल रहे थे। हाँ, ये मैं जरूर कहना चाहता हूं, मुंह से वो अन्य भाषा बोल रहे थे। और आप भी जब अपने घर में प्रार्थना करें, पवित्र आत्मा उतरे, तो अपने मुंह से चीखने की बजाय अन्य भाषा बोले। आपके मुंह से चीख को कंट्रोल करें और अन्य भाषा आपके मुंह से बाहर निकले। Hallelujah, hallelujah. तो प्रभु यीशु जी ने कहा मेरे पास आओ पियो। और जब उन्होंने उनको पवित्र आत्मा के बारे में कहा गया था, जब उनके ऊपर पवित्र आत्मा उतरा तो वो ऐसे थे जैसे प्रभु यीशु मसीह से उन्होंने दाखरस पी लिया हो। हालेलुया। और जब दाखरस पी लेते हैं तो फिर तो पता नहीं चलता कहां पड़े हैं, कहां गिरे हैं, कितनी कितनी देर तक वहीं पड़े रहते हैं। उत्पत्ति नौ अध्याय इक्कीस वचन, जब नूह ने दाखरस पी ली थी तो उसको पता ही नहीं था भाई क्या कहां मैं पड़ा हूं। उत्पत्ति नौ इक्कीस, जल्दी से एक दो वचन और।
उत्पत्ति नौ इक्कीस।
और वे दाखमधु पीकर मतवाला हुआ।
हाँ, दाखरा तो नूह ने क्या कर लिया? दाखमधु पी ली और मतवाला हो गया
और अपने तंबू के भीतर नंगा हो गया।
अपने तंबू के भीतर नंगा ही हो गया, उसे पता नहीं चला क्या इतना दाखरस पी लिया। इसलिए जो पवित्र आत्मा से भर जाते हैं उन्हें पता नहीं चलता। हमारे लोग स्टाफ के लोग हैं, लगे रहते हैं उनके ऊपर कपड़ा डालने के लिए, यहां से कपड़ा डालो, यहां से कपड़ा डालो, यहां से कपड़ा डालो, ताकि उनकी बॉडी जो है वो दिखाई ना दे, नंगापन दिखाई ना दे। लेकिन जो वो पी रहे थे, पवित्र आत्मा को ले रहे थे, उन्हें कुछ पता नहीं चल रहा था हो क्या रहा है। और एक और काम भी होता है, जैसे दाऊद पवित्र आत्मा में नाच रहा था, लोग झूमने लगते हैं, लोग नाचने लगने लगते हैं, लोग कूदने लगते हैं, लोग उछलने लग जाते हैं पवित्र आत्मा को पाकर। हालेलुया। लेकिन इसके साथ एक काम और हुआ था, लोग निंदा करने लगे थे पवित्र आत्मा की, यह क्या कर रहे हैं, यह क्या हो रहा है। और यह भी होगा साथ साथ। पतरस ने कहा नहीं नहीं नहीं, ये तो वो बात नहीं है भाई जो तुम कह रहे हो, नशा नहीं कर रखा, ये तो पवित्र आत्मा का इन्होंने नशा कर रखा है। हो रबा शिदा बाबा रासिदा बारनमा। एक अंत में आयत, प्रेरितों के काम तेरह अध्याय बावन वचन, प्रेरितों के काम तेरह अध्याय और बावन वचन।
और चेले आनंद से और पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होते गए।
आनंद से परिपूर्ण होते गए और पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होते गए चेले। तो जब पवित्र आत्मा आता है वो आनंद से परिपूर्ण होते जाते हैं, मस्त होकर आराधना करते हैं। कोई देखे क्या वो कौन सा गीत था, कोई सड़ेदा है ता सड़े सड़े, मैं भूल गया की सीगा, ਉਂਝ ਹੀ ਦੱਸ ਦੇ ਮੈਨੂੰ। हम्म, यीशु यीशु कहना सुबह शाम, कोई सड़दा है तो सड़े सड़े, जो जलदा है ता जले जले। हो रबा शीदा रखा बाबा रथा दबा ना माथा बाबा रसी दी री बिशी दबा ना बा। हालेलुया। इसलिए आप इस बात को समझे, इसलिए लोग गिरते हैं। उस समय ज्यादा मुंह के बल गिरते थे, लेकिन आज हम लोगों ने देखा है लोग पीछे की ओर गिरते हैं और कईयों में दुष्टात्मा होती है वो आगे की ओर गिरती भी हैं, ये भी हम लोगों ने देखा है। लोग कांपते हैं, जब पहाड़ कांपने लग जाता है तो हम क्या हैं, लोग नाचते हैं, लोग आनंद मनाते हैं और ऐसे मतवाले हो जाते हैं जो प्रभु यीशु जी ने कहा अगर प्यासे हो तो मुझसे आकर पियो, तो फिर लोग कहते हैं अरे ये क्या कर रहे हैं, इनको तो कपड़ों का भी नहीं पता। नूह से भी ऐसे ही कहा था, और जिसने कहा था उसको श्राप आ गया उसके ऊपर, भी अपने कपड़ों का भी नहीं ध्यान रख सकते। हो रबा शिदा रखा बरा रबा। और पहला कुरिन्थियों चौदह दो, जो अन्य भाषा में बातें करता है वह मनुष्यों से नहीं बल्कि परमेश्वर से बातें करता है। Hallelujah, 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 hallelujah. आप परमेश्वर से बातें करने वाले बने, आप परमेश्वर से बातें करने वाले बने।
क्योंकि जो अन्य भाषा में बातें करता है वे मनुष्यों से नहीं परंतु परमेश्वर से बातें करता है, इसलिए कि उसकी बातें कोई नहीं समझता, क्योंकि वे भेद की बातें आत्मा में होकर बोलता है। होकर बोलता है, होकर बोलता है।
हालेलुया। सो अन्य भाषा आप बोलिए, अगर आपको वरदान नहीं मिला तो बोलिए, प्रभु से मांगिए। और पवित्र आत्मा अगर आपको नहीं मिला तो पवित्र आत्मा मांगिए। पवित्र आत्मा के बिना काहे का जीवन, आत्मिक जीवन कैसा? आप पवित्र आत्मा मांगिए। प्रभु।